अब कोरोना बेकाबू हो चला है। सरकार का हर इंतजाम फेल हो गया है। मौत के साथ संक्रमण के आंकड़े हर दिन रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। कोरोना को मात देने वालों से दो गुना मामला संक्रमितों का आ रहा है। शनिवार को 24 घंटे में 6,741 लोगों ने कोरोना को मात दिया, लेकिन बारह नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 77 लोगों की जान इलाज के दौरान चली गई और 24 घंटे में एक्टिव मामलों में 5,441 के बढ़ोतरी हुई है, जिससे प्रदेश में एक्टिव मामलों की संख्या इक्यासी हजार नौ सौ साठ हो गई है। Patna के नालंदा मेडिकल कॉलेज में शनिवार को मौत का रिकॉर्ड टूट गया है। यहाँ 21 लोगों की मौत हो गई और Patna मेडिकल कॉलेज में चार और एम्स में नौ लोगों की जान इलाज के दौरान चली गई है। बिहार में शनिवार को बारह हजार तीन सौ उनसठ नए मामले सामने आने के बाद अब तक कुल संक्रमित होने वालों की संख्या उनचालीस हजार आठ सौ एक हो गई है, जिसमें तीन लाख छः हजार सात सौ पंचानवे लोग ठीक हो चुके हैं। शनिवार को कुल एक लाख एक हजार चार सौ अट्ठाईस लोगों की जांच कराई गई है। अब तक कुल दो हजार सतासी लोगों की जान कोरोना ने ले ली है। मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है और बढ़ते मामलों से हर दिन खतरा बढ़ रहा है। बिहार में कुल बारह हजार तीन सौ उनसठ नए मामले सामने आए हैं और इसमें Patna, अररिया, अरवल, औरंगाबाद, बांका, बेगूसराय, भागलपुर, भोजपुर जितने भी जिले हैं, जितने भी प्रदेश हैं, ऐसे ही कोरोना की रफ्तार बढ़ती जा रही है। आप इस ग्राफ में, इस चार्ट में देख सकते हैं कि किस डिस्ट्रिक्ट में कितने नए केसेस सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि शनिवार की सुबह सिवान के मनीषा प्रसाद की कोरोना से मौत हो गई और दानापुर के सीओ विद्यापति राय भी कोरोना से जान गंवा बैठे हैं। दरभंगा के कुशेश्वर स्थान प्रखंड क्षेत्र में कोरोना पॉजिटिव एक वृद्ध महिला की मौत हो गई है। खगड़िया में कोरोना से चार लोगों ने अपनी जान गंवाई है। परबत्ता पीएचसी और सदर अस्पताल में दो संक्रमित मरीजों की जान चली गई। मंडल कारा के बंदी समेत इलाज के लिए पहुंचे एक मरीज की सांस थम गई। खगड़िया जिले में 24 घंटे के भीतर दो सौ तिरानवे नए संक्रमित मिले हैं, जबकि बक्सर में चार लोगों की जान चली गई। वहीं एक हजार उनसठ लोग पॉजिटिव भी हो गए हैं।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई खबर छूट न पाए।